आप लोगों के लिए फिर गोबी की एक नई रस्पी लेके आई हूं इंशाला उमीद है आप लोगों को अच्छी लगेगी पहले भी मैंने गोबी पोड़ा बनाया आप लोगों बहुत पसंद किया है तो आज भी हम यह रस्पी गोबी की बनाएंगे यह इंशाला आप लोगों को अच्छी लगेगी तो चले यहां पर वीडियो शुरू करते हैं अब इसकी कटिंग देखें कटिंग ज़रूर देखा करें इस तरह हम पहले पीसु उतार देंगे यह माशाला बहुत मजे की बनेगी रस्पी इन्शाला यह भी आप लोगों को अच्छी लगेगी अब यहां पर क्या करेंगे अब यहां पर देखें दरम्यां से इस तरह हमने दो पीस कर लेने यह देखें कि यह थोड़ा सा तरदेए अधर होता है अग्यां तकने में टायम लेत इस तरह आपने कालेना सब को इस तरह अब यह देखें भड़ा पीस है तो इसके हम तीन पीस करेंगे यह इंक लिए आप इदर से हम इसको इस तरह यह भी बड़ा पीस है तो इसको भी हम ऐसे ही करेंगे इस तरह और इधर से हैं अब यहां पर एक चमाचे नमा का हम आड़ करतेंगे और अब इसके अंदर गरम पानी भी समिला रख हो रहा है अब गोबी इसके अंदर हम दो मिंट दो से डाइ मिंट इसके अंदर रखेंगे इसके अंदर जितने भी ओचोचोटे कीरे चुपे होते हैं और जरासी होते हों मार जाते क्योंकि यह उपर से कवर लीना होती है जमीन पर ऐसी नंगी पड़ी होते हैं तो आपने जरूर इसको इस तरह वाश करना है यह बहुत जरूरी है हमारी सेथ के लिए यहां पर मैंने चार एंडे लिए इनको हमें इस तरह यह देखें कि ऐसे निशान लगा देंगे फिर इधर भी उसी तरह इस तरह आपने लगा देंगे इस तरह आपने लगा देंगे इस तरह बहुत जबर्दस रैस्पी बनने वाली यह इंशाल्ला यह देखें जी माशाल्ला कि इतनी साफ हो जाती है देखें चमक कैसे आ रही है इसकी जब आप दो लेते हैं तो देखें इसकी चमक इतनी जबर्दस सफाई हो जाती है अब इसको निकाल के हम छनणी में रख देंगे कि सारा पानी जो है निकल जाए यहां पर फ्लेम में नियान कर दिया एक कपा हम आइल डालेंगे यहां पर बिसमिल्ला राह्मानि रहीम अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी थोड़ी सी हल्थी राफ टीजपून डालेंगे इसको पाल जो के तर निक्स अब इसके अंदर डाल देंगे चार अंडे यहां थोड़ा सा फ्राइब करनेंगे अर्च तक आप लोगों को किसी नहीं बताया के अंडा हम क्यों फ्राब यह फ्राइब कर रहें हैं यह के अज़ा फ्राइब आब जब हम सालन में डालेंगे तो यह घुलेगा नहीं इसके उपर वारी जो ले रहे हैं थोड़ी का हाड हो जाएगी अब इनको हम निकाल लेंगे अब आलू इसके अंदर डाल देंगे बिसमिल्ला राह्मानी राहीम अब इनको भी निकाल लेंगे अब यहां पर डाल देंगे गोबी बिसमिल्ला राह्मानी रहीम आँच आपने ज्यादा हाई नहीं रखने मेडियम रखने इनको जिलाना नहीं है आपने इस तरह की शारी डाल देंगे इस तरह की शारी डाल देंगे इसको एक मिंटर आज़के आपने अभी निक्स कार देना इसको भी दो तीन मिंटर पकाएंगे मार्शला देखेंगे इसको हलका हलका गोल्डन कलर आगया आप इसको निकाल लेंगे बिस्समिल्ला रह्मानी रहीं अब इसके अंदर डाल देंगे प्यास मैंने दो चुछड़े प्यास लिए चप्रीकरी काट लिए यहां पर थोड़ा अशा और आयल डाल देंगे क्योंगे इसके अंदर एक चमच भरके द्रक लसन का पेस यह डाल देंगे अब यहां पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे अदर एक लसन जोना बड़ी जल्दी नीचे लबता है यहां पर थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे अब यहां पर नमक में इसके आड़ करेंगे नमक देखे खाने का चमच एक मैंने डाला आप अपने इसके मताबिक डाला करें जिसने आप लोगों को परसान ले उसने ही डाला करें यहां पर एक चमच धनिया पॉडर एक चमच गरम साला एक पर देंगे और हाफ चमच हम किश्मीरी चिली पॉडर डाल देंगे और एक चमच खाने का लाल पुटी मिल्च थाख हल दी जाएगा इसके अंदर यहां पर यह देखे कलवंजी डाल देंगे एक हाफ टी स्पून यह हाफ टी स्पूने ज्यादा बड़ा नहीं है और थोड़ी इसी हम अजवेन डाल देंगे अजवेन जरूर खाने में आड़ इसे गयाख टी तो पेट में दर्वत नहीं होता हाना हजम हो जाता है यह दोनों चीजे जरूर एड़ी आपर थोड़ा सा यहां पर पानी आप करें अब इसकी जुनाई करते हैं अची तरह यहां पर देखे मैंने मतर लिये हैं गाजर एक बड़ी गाजर ले थी उसके मैंन इस तरह चोचड़े पीस कर लिये और यह मतर है अलेके हाफ प्याल लिये फुल उपर तक नहीं मैंने की यह दोनों चीजे आपको जो पसंद लगे वह आप डाले दूसरी स्किप कर दे अब यहां पर टमाटर एड कर देंगे टमाटर मैंने एक ही डाला है चोचड़े पीस क अब साथ ही यहां पर मटर एड कर देंगे और गाटर इनकी भी साथ ही बुनाई होती है जो तीन में इसके बुनाई करें यहां पर मैंने दो आदू लिये अच्छी तरह दो लिया इनको अब इनकी भी कटिंग आप देखें बिसमिल्लार अपने रहें इसकी भी कटिंग आपने इस तरह ज्यादा बड़े बड़े नहीं आपने काट रहें यह बहुत जबरदस रेस्पी है मैंने क्रेले की आलू की बिनाई है ना रेस्पी वह भी माशाला बहुत मज़े कि जरूर देखा करें एक दफार ट्राई जर देगा माशाला फिर बार पार आप बनाएंगे माशाला देखें जी यहां पे सब्जी ने आइल चोड़ दिया अब क्या करेंगे यहां पे आधू एड़ कार देंगे बिसमिल्ला रह्मानिला ही करेंगे अब साथ ही यहां पे गोबी आगटा देंगे अब देखें गोबी माशाला आपने इसी तरह इसको रखना ज्यादा हो नहीं चमच आपने ऐसे मारना के सब गोबी टूट जाए देखें कैसे माशाला में प्यार से बना रही है एक दो मिल्ट आपने इसकी बुनाई कर लिए फिर आगे भी खा दिए आप लोगों को आपको इतरह कलर रेड नहीं पसांतर तो आपको कुषिमीरी चिली पोडर थोड़ा एड़ कर सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं लेकर इसे रेस्टी खुबशूरत लगती है इसे तिरह येल्व येलो नगार आता है ठाणा अपको पानी आड़ करेंगे पानी आपनी आपने ज्यादा नहीं एड़ करना सब्सक्राइब अखार जादाना देखेंगे एक गलास यह एक कोप कहने चोटा गलास से बढ़ानी भी सिमिल्ला राह्मान निराहीं यह हम एड़ कर देंगे आपने ज्यादा पानी नहीं डालना कि आपकी सबजी बीच में डूबी हो आपकी सबजी नजर आनी चाहिए देखें इतना पानी बीच में होना चाहिए अब यहां में अंडे राख दूंगे तो फाले पके हुए है अब एक अबाला आने तक फिर मैं आप लोगों को दिखाती है कि आप लोगों ने क्या आगे करना है उपर से कवर का देखें यहां पर देखें अब क्या करेंगे अंडे जो है न ऐसे हम बीच में छुपा देंगे अब ही दो चीजा मैंने आड़ कर वो आपको दिखाऊंगी कब अब इसको हम यहां पर हलकी आँच में जैसे हम चावल पकाते हैं तो उनको धम पर राख देते हैं वैसे हम यहां पर सब्जी को राख देंगे तक्रीब पांच से छे मिंटा फिर देखें इसकी लोग चले जी माशाला यहां पर देखते हैं बिस्मिल्ला राह्माने रहीं यह देखें अब देखें आपने इतना रखने बीच में शोर्बा तो आप अब उतार दे ज्यादा भी खुश्क ना खाया नहीं जाता अब यहां दूंगी देखें रादरियां डाल देंगे ग्रीन चिली मैंसे डाल दूंगे एक मिंटा इसको बेज आँच पे एक मिटर पीचे से बूदे तीज आँच पे इसको दूंगे पानी तो दूंगे पकाया करें पिर देखें इसका मज़ा भी और दूसरा मार्शला यह होता है कि आप ज्यादा पानी डाल तो इसको प्र तेज आँच पे पकाते तो वह चीज इसका मजा नहीं आता चितना आप घम पे चीज पकाये फिर देखें माशाला एक दफा नचीक से दिखाती हूं देखेंग जिए माशाला सबजी आप तरह जबातस बनी माशाला देखेंगे अब यहां पर मैं सबजे डालती हूं देखेंगे जी ये अंडे को ऐसी रखते हैं कि कटिंग आपको दिखाते हैं आपके मिहमान भी आई तो देखें माशाला ये कि सब्जी आप अच्छे स्टाइल से और मजे की बनाई रहे हैं आपको जुरूरत ही कि आप गर्यानिये बनाई या गोश्ट वगारा है आप सब्जी अच्छे तर ये ना माशाला ये देखें अभी थोड़ा सा धनिया मैंने बचाया था भूप पर डाल देंगे देखें जी माशाला कितनी जबल्दस रेस्पी और कितनी जबल्दस तुलूक है इसकी आपको नजदीक से भी दिखाती हूं देखें माशाला जी अब यहां पर मैं आप अब इजाज़त चाहती हूं अला आफेस